एक बुढ़िया थी, वह बहुत ही गरीब और दृष्टिहीन थी। उसके एक बेटा और बहू थे। वह बुढ़िया सदैव गणेश जी की पूजा किया करती थी। एक दिन गणेश जी प्रकट होकर उस बुढ़िया से बोले,
अरे बूढ़ी अम्मा, तुम जो चाहे वो मांग लो।
मुझे तो मांगना नहीं आता, कैसे और क्या मांगूं?
अपने बहू बेटे से पूछकर मांग लो।
तब बुढ़िया ने अपने बेटे से कहा, गणेश जी कहते हैं तू कुछ मांग ले, बता मैं क्या मांगूं?
तू ढेर सारा धन मांग ले।
नाती मांग लें। तब बुढ़िया ने सोचा कि ये तो अपने अपने मतलब की बात कह रहे हैं। वह बाहर चबूतरे पर जाकर बैठ गई और सोचने लगी, अरे बुढ़िया, तू किस विचार में खोई हुई है? गणेश जी ने मुझसे कुछ मांगने के लिए कहा है। बेटा बोला बहुत सारा धन मांग ले और बहू बोली नाती मांग ले। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या मांगूं। बुढ़िया, तू तो थोड़े दिन जिएगी, क्यों तू धन मांगे और क्यों नाती मांगे? तू तो अपनी आंखों की रोशनी मांग ले, जिससे तेरी जिंदगी आराम से कट जाए। बुढ़िया उस रात सो गई। अगले दिन सुबह होते ही गणेश जी ने फिर पूछा,
बताओ अम्मा, क्या चाहिए तुम्हें?
यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे नौ करोड़ की माया दें, निरोगी काया दें, अमर सुहाग दें, आंखों की रोशनी दें, नाती दें, पोता दें और सब परिवार को सुख दें और अंत में मोक्ष दें। यह सुनकर तब गणेश जी बोले,
अरे अम्मा, तुमने तो हमें ठग लिया, फिर भी जो तुमने मांगा है वचन के अनुसार सब तुम्हें मिलेगा।
और यह कहकर गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। उधर बुढ़िया माँ ने जो कुछ मांगा वह सब कुछ मिल गया। हे गणेश जी महाराज, जैसे तूने मुझे दिया वैसे ही सबको देना। सुखवीर को बचपन में चेचक निकल आई, जिससे उसके चेहरे पर बहुत सारे गड्ढे जैसे निशान बन गए। लोग उसका चेहरा देखकर घिन मानते थे। बड़े होकर भी उसे संघर्ष करना पड़ा। वह रिक्शा चलाता था, बहुत पूजा पाठ करता था, लेकिन फिर भी दुनिया भर के दुख उसके हिस्से में ही आए। एक तो भगवान ने चार चार बेटियां दे दी और ऊपर से रिक्शे की कमाई भी न के बराबर होती थी। अब बेचारा करे तो क्या करे। एक दिन सुखवीर की पत्नी चंद्रा बोली,
ऐसे कैसे काम चलेगा जी? घर बैठे तो भरे खजाने भी खाली हो जाते हैं।
अरे गणपति हमारी जरूर सुनेंगे चंद्रा, थोड़ा सब्र कर।
गणपति ने आज तक नहीं सुनी तो आगे क्या सुनेंगे? अगर सुनते तो हमारी छाती पर चार चार बेटियां नहीं बैठी होती।
तू चुप रह चंद्रा, ऐसी बात मत कर। अरे मैं इस चेहरे का क्या करूं?
मेरा चेहरा देखकर सवारी मेरे पास आती ही नहीं है और कोई काम भी नहीं मिलता। करूं तो क्या करूं?
गणेश चतुर्थी के लिए जो पैसे इकट्ठे किए थे उनसे घर का खर्च चल रहा है। ऐसे में गणपति कैसे नाराज नहीं होंगे?
मैं अपने गणपति को खुद मना लूंगा। और रही बात चतुर्थी की, तो दिन में चार सवारी भी मिल जाए तो सब ठीक हो जाएगा।
सुखबीर ने गणेश चतुर्थी मनाने के लिए जो पैसे इकट्ठे किए थे उनसे तो राशन खरीद लिया। अब वह रोज सवारी के इंतजार में बैठा रहता। सुखवीर गर्मी में पसीना पोंछते हुए बोला,
हाँ, आज तो एक भी सवारी नहीं मिली। हे गणपति बप्पा, अगर आज मैं घर पैसे लेकर नहीं गया तो मेरी बच्चियां भूखी रह जाएंगी। कुछ तो दया करो, मेरे रिक्शे के लिए सवारी भेज दो।
ओ रिक्शे वाले भैया, सब्जी मंडी तक चलोगे?
आओ आओ बहन जी, मैं छोड़ देता हूं।
कितने पैसे लोगे?
आज सुखवीर के घर का राशन खत्म हो चुका था। आज तो वह कम पैसे में भी सवारी ले जाने के लिए तैयार था।
बहन जी, जितने दे दोगी उतने ले लूंगा।
सब्जी मंडी में उतरकर उस औरत ने उसे दस रुपए दिए। दस रुपए हाथ में लेकर वह सोचने लगा,
अब इन पैसों से मैं सब्जी खरीदूं या आटा? घर पर पहुंचते ही चंद्रा चार बातें सुनाएगी वो अलग।
शाम को सुखवीर मुंह लटकाए हुए घर में घुसा। देखते ही चंद्रा का माथा ठनक गया। वह बोली,
लगता है आज भी खाली हाथ आए हो। खुद का तो देख लूं, पर इन बच्चियों को क्या खिलाऊंगी?
लगता है गणपति बप्पा मेरा इम्तिहान ले रहे हैं चंद्रा। आज पूरे दिन में सिर्फ दस रुपए कमाए हैं। जिस काम में हाथ डालता हूं वही बिगड़ने लगता है। शायद मैं ही पनौती हूं।
चलो अब ज्यादा जी छोटा मत करो, थोड़े दाल चावल रखे हैं, आज खिचड़ी ही बना दूंगी।
सुखवीर रात भर सोचता रहा,
आगे क्या होगा? बिना पैसे कैसे बच्चों का पेट भरूंगा और कैसे गणेश जी की मूर्ति लाऊं?
गणेश जी की मूर्ति स्थापना का दिन भी आ गया। कुछ पैसे गल्ले से निकालकर वो मूर्ति भी ले आए, मगर रात में ही बड़ी बेटी की तबीयत बिगड़ गई।
भगवान, मरते में दो लात और मारते हैं। एक तो वैसे ही दिन बुरे चल रहे हैं, ऊपर से ये बिंदिया बीमार हो गई है। तुम्हारे रिक्शा चलाने से अच्छा तो भीख ही मांग लो तो ज्यादा अच्छा। आज तुम्हारी शक्ल ठीक होती तो ये दिन देखने नहीं पड़ते।
सुखवीर को उसकी ये बात बहुत बुरी लगी। उसने सोचा,
क्यों ना इस जीवन को ही खत्म कर दूं, अब और नहीं सहा जाता।
सबके सोने के बाद वह कमरे में गया और पंखे में रस्सी बांधने लगा।
पार्वती जी गणेश जी से बोली, हे पुत्र, सुखवीर तुम्हारी इतनी भक्ति करता है, फिर उसको इतना क्यों सता रहे हो कि वह आज जीवन खत्म करने जा रहा है? उसे रोक लो पुत्र, मैं ये अनिष्ट नहीं देख पा रही हूं।
चिंता मत करो माते, वो मेरा प्रिय भक्त है, मैं उसे कुछ नहीं होने दूंगा।
सुखवीर अपनी जीवन लीला समाप्त करने ही चला था कि गणेश जी ने एक बूढ़ा आदमी बनकर बहुत तेज दरवाजा खटखटाया।
दरवाजा खोलो, मेरी मदद करो। अरे कोई है, जल्दी दरवाजा खोलो।
सुखवीर रस्सी छोड़कर बाहर आया और पूछा,
तुम कौन हो बाबा, और इतनी रात गए क्या काम है? मेरे बेटे ने मुझे मारपीट करके घर से भगा दिया। कई जगह शरण मांगी, लेकिन सबने भगा दिया। दो दिन से भूखा प्यासा हूं, यहां तक कि मेरे कपड़े भी फाड़ दिए। अब मैं बूढ़ा आदमी इतनी रात कहाँ जाऊं? अगले गांव में मेरा दूसरा घर है, क्या तुम मुझे वहां छोड़ दोगे? कैसा बेटा है आपका बाबा, जो आपके साथ उसने इतना बुरा व्यवहार किया। आप चिंता मत करो, मैं छोड़ दूंगा। आप रिक्शे में बैठो, मैं भी आता हूं।
सुखवीर अंदर गया। उसने देखा कि घर में कुछ भी खाने के लिए नहीं था। उसने गणपति के सामने रखे हुए दो मोदक उठाए और एक चादर लेकर बाहर आ गया।
बाबा, ये चादर ओढ़ लो और ये मोदक खा लो। फिलहाल घर में खाने के लिए कुछ नहीं था। कोई बात नहीं बेटा, इन मोदकों में तो मैं दो दिन गुजार सकता हूं।
रात में सुखवीर बूढ़े आदमी को रिक्शे में लेकर दूसरे गांव पहुंचा।
बस बेटा, रिक्शा यहीं रोक दो बेटा, यही सामने मेरी झोपड़ी है। बाबा, किसी भी तरह की मदद की जरूरत हो तो बता देना। पैसा तो मेरे पास नहीं है, लेकिन शारीरिक रूप से किसी काम आ जाऊं तो याद कर लेना। मुझे माफ कर देना बेटा, पैसे तो मेरे पास भी नहीं है तुम्हें देने के लिए। कोई बात नहीं बाबा, आप मुझे बस आशीर्वाद दीजिए कि गणपति विसर्जन तक मैं कुछ कमा सकूं, जिससे अपने बप्पा की विदाई मैं अच्छे से कर सकूं। ठीक है बेटा, जाओ, तुम्हारे घर में धन संपत्ति का भंडार हो, तुम्हें एक तेजस्वी यशस्वी पुत्र की प्राप्ति हो, तुम्हें रंग रूप और सौहार्द मिले। जिस दया भाव से आज तुमने मेरी मदद की है, उसी तरह तुम सबकी मदद करो।
सुखवीर वापस आ गया। घर आकर उसने पंखे में बंधी रस्सी खोल दी और मरने का विचार त्याग दिया। सुबह जब चंद्रा की आंख खुली तो वह जोर से चिल्लाई,
बिंदिया के पापा उठो, आंखें खोलो।
सुखवीर हड़बड़ाहट में उठा और देखा कि चंद्रा गहनों से लदी खड़ी है। उसके शरीर पर रेशमी साड़ी है। उसका घर एक बंगला बना हुआ है। चंद्रा ने हैरानी से सुखवीर को देखते हुए कहा,
अरे ये देखो, आपका चेहरा बिल्कुल ठीक हो गया है।
सुखवीर दौड़ा हुआ गणेश जी के सामने गया और उनके चरण पकड़कर बोला,
हे गजानन, ये तुम्हारा कैसा चमत्कार है जो रातों रात मेरी तकदीर बदल दी। मैं अल्लड़ बुद्धि तुम्हारी लीला नहीं समझ पा रहा। मुझे दर्शन दो गणपति बप्पा।
इतना कहते ही गणेश जी प्रकट हो गए और मुस्कुराते हुए बोले,
हे वत्स, मैं तुम्हारी साधना और लगन से बहुत प्रसन्न हूं। तुमने बुरे समय में भी मेरी प्रतिमा की स्थापना की। यहां तक कि बीमार बच्ची की दवाई के लिए पैसे नहीं थे और तुमने मुझे मोदक खिलाए। तुम्हारी परीक्षा का समय समाप्त हो चुका है। रात जब तुम फांसी पर लटकने वाले थे, तब तुम्हारे जीवन की रक्षा करने मैं ही बूढ़ा बनकर तुम्हारे दरवाजे पर आया था। आज के बाद तुम पर कोई विपदा नहीं आएगी।
ये कहकर गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। कुछ समय बाद चंद्रा को एक बेटा हुआ। सुखवीर अपने परिवार के साथ बहुत खुश था।
सुनो जी, अब तो हमारे पास गणपति बप्पा का दिया सब कुछ है। अब ये रिक्शा बेच दीजिए और गाड़ी खरीद लीजिए।
अरे, ये क्या कह रही है चंद्रा? अरे, ये रिक्शा नहीं, मेरे लिए गणेश जी का वाहन है। इस रिक्शे में गणपति जी ने बैठकर सवारी की थी। ना जाने दोबारा वो फिर से किसी रूप में सवारी करने आ जाए। अब मैं और रिक्शे खरीदूंगा और अपने जैसे जरूरतमंदों को किराए पर देकर उनकी मदद करूंगा। उससे मुझे कुछ आमदनी भी हो जाएगी और जो रिक्शा खरीद नहीं सकते उनकी मदद भी हो जाएगी।
सुखवीर ने रिक्शे का गैराज खोल लिया और अपने परिवार के साथ खुशी खुशी रहने लगा। गांव में सुरेश नाम का एक गरीब किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था। सुरेश का एक पैर खराब था और वह अपनी पत्नी की मदद से खेती किया करता था। सुरेश लड़खड़ाते हुए फावड़ा चलाता।
रेखा, बस एक बार खेत तैयार हो जाए तो बीज बो दूं।
हम दोनों मिलकर जल्दी ही खेत तैयार कर लेंगे।
आ, आ, हाय मर गया। रेखा संभालो, पैर मुड़ गया रेखा।
क्या हुआ?
सुरेश भगवान गणेश जी को बहुत मानता था और उनकी नियमित रूप से पूजा अर्चना करता था। एक दिन सुरेश भगवान गणेश से कहता है,
हे प्रभु, कुछ ऐसी कृपा करो कि बारिश आने से पहले खेत तैयार हो जाए और मैं खेत की बुआई कर दूं।
बेचारे गणेश जी को क्यों परेशान कर रहे हो? खेत तो हम खुद भी तैयार कर सकते हैं।
मैं अपाहिज आदमी हल न बैल, फिर खेत कैसे तैयार होए रेखा?
हम दोनों मेहनत करेंगे तो तैयार हो जाएगा।
सुरेश और रेखा सारा दिन कड़ी धूप में पसीना बहाते हैं। सुरेश अपाहिज होते हुए भी कठोर मेहनत करता है, मगर खेत फिर भी तैयार नहीं हो पाता।
सुरेश बेटा, लगता है इस बार तुम खेत की बुआई नहीं कर पाओगे। मेरे गणपति गणेश जी चाहेंगे तो खेत की बुआई ज़रूर हो जाएगी काका।
अरे गणेश, अब भगवान के आसमान से उतर कर तेरा खेत तैयार करने आएँगे बेटा।
एक दिन सुरेश और रेखा खेत में काम करने जाते हैं तो काम करते करते अचानक ही सुरेश का पैर घायल हो जाता है।
रेखा, लो हो गया काम। एक पैर का सहारा था, वो भी गया काम से।
सुरेश का पैर लहूलुहान देख रेखा की तो जान ही निकल जाती है। वह भागकर सुरेश को संभालती है और कहती है,
अरे ये क्या हुआ जी, आपका पैर तो लहूलुहान हो गया है।
लगता है इस साल न फ़सल लगेगी और न घर में अन्न आएगा।
जो होगा देखा जाएगा, पहले अपने आप को देखो।
पैर में चोट आने पर सुरेश का काम करना तो दूर, चलना फिरना भी बंद हो जाता है। उधर रेखा भी चिंता में पड़ जाती है और कहती है,
अगर फसल की बुआई ना हुई तो घर में खाने को अनाज कहाँ से आएगा?
अब मैं तो लाचार हो गया रेखा, मैं कर ही क्या सकता हूँ?
अगले दिन रेखा खेत पर अकेली काम करने जाती है तो तेज धूप के कारण काम करना मुश्किल हो जाता है। वह थक हार कर बैठ जाती है और कहती है,
मुझ अकेली से तो खेत तैयार नहीं हो पाएगा, अब काम करने का दम नहीं बचा, पहले कुछ खा लेती हूँ।
यह कहकर रेखा खाना खाने बैठती है तो अचानक ही वहाँ एक बालक आ जाता है। बालक रेखा से कहता है,
मेरा नाम गणपत है, क्या आप मुझे अपने घर नौकर रख सकती हैं?
पर हम गरीब आदमी हैं, हम नौकर कैसे रख सकते हैं?
मुझे पैसा नहीं चाहिए, मुझे तो एक दिन में बस तीन रोटियाँ ही दे देना।
गणपत की यह बात सुनकर रेखा मन ही मन सोचती है,
बालक है, थोड़ा खाना खाएगा तो घर के काम में हाथ भी बटाएगा, रख लेती हूँ इसे काम पर।
गणपत कोई और नहीं बल्कि स्वयं गणेश भगवान जी थे, जो अपने भक्त सुरेश की मदद करने के लिए उसके घर नौकर बनकर आए थे। रेखा के साथ गणपत को देख सुरेश कहता है,
ये बालक कौन है रेखा?
यह गणपत है, आज से यह हमारे साथ रहेगा।
मैं आपका नौकर हूँ जी।
अरे नौकर क्यों हो, बच्चे हो, तुम रहो हमारे साथ। जहाँ दो रोटी हम खाते हैं तुम भी खा लेना।
उस दिन के बाद भगवान गणेश सुरेश के घर रहने लगते हैं। एक दिन सुरेश गणपत से कहता है,
सुनो गणपत, मेरा पैर जख्मी है, मैं उठ नहीं सकता, मुझे बहुत प्यास लगी है।
मैं अभी पानी ले आता हूँ।
यह कहकर गणपत घड़े से एक गिलास पानी लाकर सुरेश को दे देता है और कहता है,
ये लो पानी और अपना जख्म तो दिखाओ।
तू क्या डॉक्टर है जो जख्म ठीक कर देगा?
<laughs> डॉक्टर तो नहीं हूँ, पर मेरे छूने भर से जख्म ठीक हो जाएगा।
यह सुनकर सुरेश हंसने लगता है।
<laughs> अगर तेरे हाथों में ऐसा ही जादू है तो ले देख ले जख्म।
गणपत सुरेश के जख्म पर हल्के से हाथ फेरते हुए कहता है,
अब देखना, कल सुबह तक जख्म बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
गणपत के छूने से सुरेश का जख्म सच में ही ठीक हो जाता है। अगले दिन सुरेश अपने पैर का जख्म देखता है तो हैरान ही रह जाता है।
अरे वाह गणपत, तेरे हाथों में तो जादू है भाई। रेखा देखो, मेरा जख्म बिल्कुल ठीक हो गया है।
क्यों रे गणपत, क्या जादू किया तूने?
वो तो मैं कभी नहीं बता सकता।
गणपत यह कहकर बात को टाल देता है, मगर रेखा मन ही मन सोचती है,
इस बालक में कुछ तो खास है, यह साधारण बालक नहीं लगता।
उस दिन के बाद सुरेश और रेखा दोनों फिर से खेत तैयार करने में लग जाते हैं, मगर बुआई में देर होने लगती है और खेत तैयार ही नहीं हो पाता।
मुझे नहीं लगता कि हम खेत में बुआई कर पाएंगे।
आप चिंता मत कीजिए, खेत तैयार हो जाएगा और बुआई भी हो जाएगी।
यह सुनकर रेखा कहती है,
क्यों, खेत क्या तुम तैयार करोगे गणपत?
हाँ कर दूंगा, देखना तुमसे भी अच्छा कर दूंगा।
ठीक है तो कर देना।
हम भी तो देखें कि तू छोटा सा बालक खेत कैसे तैयार करता है।
एक रात गणपत खेत में जाता है और अपने वाहन मूषक को बुलाता है।
बोलो प्रभु, क्यों बुलाया मुझे? मूषक राज, अपने साथियों को बुलाकर इस खेत को बीज बोने लायक बना दो। जैसी आपकी आज्ञा प्रभु।
गणपत यानी गणेश जी के यह कहते ही मूषक अपने साथियों को बुलाता है और सब मूषक मिलकर खेत की सारी मिट्टी खोद डालते हैं।
लो प्रभु, खेत तैयार हो गया। अब इस खेत में बीज बोने का काम भी कर दो। पर बीज कहाँ है प्रभु?
मूषक राज जैसे ही यह कहता, गणेश भगवान तुरंत बीज प्रकट करते हैं और कहते हैं,
लो ये रहे बीज, अब इन्हें खेत में बोने का काम भी कर डालो। ठीक है प्रभु।
अब मूषक राज की सेना खेत में बीज भी बो देती है। खेत की बुआई हो जाने पर गणपत घर जाकर सुरेश से कहता है,
खेत तैयार भी हो गया और उसमें बीज भी बो दिए हैं।
यह सुनकर रेखा और सुरेश को यकीन ही नहीं हो पाता। वे खेत में जाकर देखते हैं तो हैरान ही रह जाते हैं।
वाह भाई गणपत, तुमने तो कमाल ही कर दिया। अब तो बस पानी बरस जाए, क्योंकि पानी बरसे तो ही बीज उगे।
मगर पानी तो न जाने कब बरसे।
भगवान पर भरोसा रखो, पानी भी जल्दी ही बरस जाएगा।
हाँ, ये भी सही है। मुझे अपने गणेश जी पर पूरा भरोसा है।
उसी रात गणपत यानी गणेश भगवान खेत में जाकर इंद्रदेव को प्रकट होने का आदेश देते हैं।
हे इंद्रदेव, तुरंत प्रकट हो।
बोलिए प्रभु, कैसे याद किया?
इंद्रदेव, ये हमारे भक्त का खेत है, इस पर जल बरसाओ ताकि फसल उगाए।
गणपत के यह कहते ही उसी समय आसमान में बादल आते हैं और जल बरसने लगता है। फिर तो समय समय पर जल बरसता है और सुरेश के खेत में फसल लहलहाने लगती है।
वाह भाई गणपत, तेरी मेहनत से तो खूब अच्छी फसल लगी है।
अब तो घर में अनाज के भंडार भरे जाएंगे।
घर में अनाज आने पर मैं अपने गणेश जी की पूजा पाठ और कथा जरूर करवाऊंगा।
फसल बहुत अच्छी होती है और घर में सचमुच अनाज के भंडार भर जाते हैं। सुरेश कुछ अनाज बेचकर गणेश भगवान की पूजा पाठ करवाता है, मगर तभी गणेश जी की मूर्ति की स्थापना की जगह गणपत बैठ जाता है। यह देख सुरेश और रेखा आश्चर्य में पड़ जाते हैं।
गणपत, ये स्थान तो गणपति जी की मूर्ति की स्थापना के लिए है, भला तुम इस स्थान पर क्यों बैठ गए?
सुरेश जैसे ही यह कहता है, गणपत यानी गणेश भगवान अपने असली रूप में आ जाते हैं। यह देख सुरेश और रेखा दोनों हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं।
क्या प्रभु, आप आप हमारे घर?
प्रभु, आप हम गरीबों के घर नौकर बनकर रहे।
मैं अपने भक्तों की मदद करने के लिए कोई भी रूप ले लेता हूं। सुरेश, आज के बाद तुम दोनों का जीवन सुख से बीतेगा और तुम अपने दोनों पैरों पर चल सकोगे।
यह कहकर गणेश जी सुरेश के पैर को ठीक कर देते हैं और फिर उन्हें आशीर्वाद देकर अंतर्ध्यान हो जाते हैं।